I am no one, मैं जज नहीं हूँ, मैं एक मामूली सा इंसान हूँ जो इनकी तरफ से बात करता है, जो इन पेट्स की तरफ से, जो इन बेजुबान डॉग्स की तरफ से बात करता है। इसकी एक बार डिवॉर्मिंग हो गई होती, मदर केयर हो रही होती, मदर का दूध पी रहा होता। अब ये बच्चा पिछले 3 दिन से अच्छे से खाना नहीं खा पा रहा, इसे सेरेलेक दे रहे हैं, सेरेलेक नहीं खा पा रहा है जी। एनर्जी लेवल उतने नहीं हो पा रहे। एनर्जी क्यों नहीं हो पा रही? क्योंकि जो मदर के दूध से एनर्जी आनी थी वो नहीं हो पा रही। जो लोग बोल देते हैं, अक्सर बोल देते हैं लोग, भैया हमारा बच्चा बिका हुआ है, आप देख लो आपको चाहिए तो। और सबसे बड़ी गलती हम लोगों की है जो हम वो बच्चा उठा लाते हैं पैसे देके कि हाँ भैया बिक ना जाए। अरे कुंभ का मेला नहीं है जो 12 साल बाद आएगा, ऐसा नहीं है कि महाकुंभ है 12 साल बाद आएगा। डॉग का बेबी है, अभी नहीं लेंगे, हफ्ते बाद ले लेंगे, 10 दिन बाद ले लेंगे, महीने बाद ले लेंगे, लेकिन उसके राइट्स, उसके बेसिक राइट्स तो मत छीनिए उससे। इस बच्चे को अगर इसकी मदर की केयर हो रही होती तो ये अभी इससे 1.25-1.5 गुना साइज होता है इस बच्चे का। जिससे आपने बेबी खरीदना है, अगर वो छोटा बेबी देना चाह रहा है उसे बोलिए भैया आप 50% पेमेंट ले लीजिए, निशानी लगा दी हमने, हम हफ्ते बाद बच्चे को उठा लेंगे, 10 दिन बाद उठा लेंगे, लेकिन उसको एटलीस्ट उसकी मदर की केयर होने दीजिए। कि उस बच्चे की जो बेसिक रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करना ब्रीडर का और जो ऑनर है उसका फर्ज है। जब हम लेके आते हैं, जब हम नया बेबी लेके आ रहे हैं अपने घर में, एक्साइटमेंट में लेके आते हैं, हम इसके साथ क्या खेलेंगे, टेंशन पड़ी हुई है। सुबह मुझे 5:15 बजे फोन आ गया पिछले कल, बड़े भैया वो खाना नहीं खा रहा कुछ भी। Hello everyone, I am your friend, your host Baadal Bhandaari and I welcome you in your favourite YouTube channel that is Dogs Your Friends Forever.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Dear friends, मैं पिछले 24 साल से डॉग्स ब्रीड कर रहा हूँ, 24 साल प्लस से डॉग्स ब्रीड कर रहा हूँ और मैं बिहेवियरिस्ट हूँ। मेरी हमेशा कोशिश होती है आपके सामने आऊँ और नए से नई नॉलेज शेयर करूँ जो मैंने 24 साल में सीखा है और या जो कुछ भी मैं सीख रहा हूँ वो आपके साथ में शेयर करूँ। बहुत ब्लेसिंग्स हैं कि साईं ने मेरी ड्यूटी लगा रखी है कि मैं इन बेज़ुबानों के लिए कुछ करने की कोशिश कर रहा हूँ। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इनके साथ में क्रूअल्टी करने की कोशिश करते हैं कुछ भी। आज मेरे साथ में एक बहुत छोटा सा प्यारा सा बेबी है और ये गोल्डन लैब है एंड ये गर्ल है छोटी सी, और ये बहुत छोटी है अभी, इसकी जो एज है वो 24-25 साल, 24-25 दिन हुई है रादर। आप ये देखिए नए दांत इसके निकलना शुरू हुए हैं, ज़रा ज़रा सी टीथ निकलना शुरू हुए हैं और उसका रीज़न वहाँ से ये क्लियर होता है कि इसकी एज कितनी है। जिनके पास में ये है उन्होंने इसे 4-5 डेज बैक लिया था, जिससे ख़रीदा था या जिससे भी वो लेके आए थे।
तब ये बहुत मुश्किल से 19-20 दिन का बच्चा रहा होगा। वो मेरे पास में नेक्स्ट डे लेके आए थे, भैया ये खाना नहीं खा रहा अच्छे से, सेरेलेक दे रहे हैं, ट्राई कर रहे हैं, ये खाना नहीं खा रहा। और मैंने पहले तो उनको मना किया था कि भाई इतना छोटा बच्चा नहीं लाना चाहिए था आपको, आपने ऐसी गलती क्यों की। इसको इसकी मदर का हक, मदर के साथ में रहने का हक है, इसको अपनी मदर की फीड पीने का हक है, इसको अपनी मदर की केयर का हक है। हम कौन होते हैं, हम काहे के इंसान हैं अगर हम इसे इतनी जल्दी से अपने मदर से अलग कर दें। और जो भाई साहब इसे लेके आए हैं वो भी मेरा छोटे भाई जैसा ही है, बहुत प्यार है मेरा उनकी फैमिली के साथ में। लेकिन उनका जो जवाब था वो ये था, जो अक्सर ब्रीडर्स बोल देते हैं जो सो कॉल्ड, कि भैया हमारा बच्चा बिक जाएगा, हम आपको बाद में दे नहीं पाएंगे बच्चा, तो आप ये देख लीजिए, अगर आपको चाहिए तो अभी मिल सकता है, बाद में नहीं दे पाएंगे। इसको अभी अच्छे से चलना भी नहीं आता, देखिए इसके पाँव स्लिप हो रहे हैं, मार्बल पे भी होंगे, टाइल्स पे भी होंगे, मैं शीशे के ऊपर रखा हुआ है इसको टेबल पे, ऑफकोर्स यहाँ पे भी पाँव स्लिप होंगे। लेकिन पाँव स्लिप होना सिर्फ नहीं है, इसकी पाँव पीछे से अंदर को मुड़ना शुरू हो गए हैं। मैं बीच में आपको वीडियो में वो भी दिखाऊंगा किस तरह से ये जो खड़ा हो रहा है बच्चा, इसकी जो लेग्स हैं वो अंदर को जा रही हैं, इसे काउ हॉप बोलते हैं। ये टांगे जो अंदर को मुड़ना शुरू हो जाती हैं, this is the fault, ये ऐसे नहीं होना चाहिए। लैब्राडोर के फीट है हाइंड लेग्स, तो ऐसे पैरेलल होना चाहिए, ना कि क्रॉस होना चाहिए। रीज़न क्या है ये सब चीज़ होने का? रीज़न ये है, इसको मदर फीड नहीं मिल रही। Mother feed is the best feed. Mother feed जो है वो बैलेंस फूड है। माँ माँ होती है, चाहे वो इंसान की हो, वो चाहे वो जानवर की हो। माँ एक ऐसा शब्द है जिसको भगवान भी, साईं भी, भगवान जो भी, जिसको भी आप मानते हैं, वो भी माँ ही कहते हैं। तो माँ से बड़ा कोई शब्द नहीं है। हमें कोई हक नहीं है इन बेजुबान बच्चों को इनकी माँ से इतनी कम उम्र में अलग करने का। प्रॉब्लम ये नहीं है कि ये बच्चा पलेगा या नहीं, ये बच्चा जिएगा या मर जाएगा, शायद ये जिएगा, शायद ये सरवाइव कर जाएगा, लेकिन जो इंटरनल डेफिशिएंसी आएगी इसमें वो हमेशा के लिए आएगी और वो हमेशा रहेगी। ये बच्चा बड़ा हो जाएगा फिर भी इंटरनल डेफिशिएंसी रहेगी, ऑर्गन्स जो है उतने स्ट्रांग नहीं हो पाएंगे, because organ जो है वो अच्छे से ग्रो तब करेंगे जब इनको मदर फीड मिलेगी। और मैं हाथ जोड़ के उन सब दोस्तों से रिक्वेस्ट करता हूं जो डॉग इतना छोटा बेच देते हैं, भाई ऐसा ना करें, आप पैसे ले लें, पहले आप पैसे ले लीजिए, कम से कम 35-40 डेज का करके बेबी दीजिए, सो that ऐसा नहीं कि 40 दिन तक बच्चे ने अपनी माँ का दूध पीना ज़रूरी है, वो नहीं है, लेकिन आप उसे 20 दिन पे, 18 दिन पे तो अलग मत करिए। मुझे पता नहीं है इन्होंने किससे लिया है, ना मुझे कंसर्न है, क्योंकि I am no one, मैं जज नहीं हूँ, मैं एक मामूली सा इंसान हूँ जो इनकी तरफ से बात करता है, जो इन पेट्स की तरफ से, जो इन बेजुबान डॉग्स की तरफ से बात करता है। हमेशा मैं यही बोलता हूँ कि आप डॉग लें, उसको हेल्दी करके लें, उसको उसकी मदर की केयर जो है बहुत ज़रूरी है। इसकी एक बार डिवॉर्मिंग हो गई होती, मदर केयर हो रही होती, मदर का दूध पी रहा होता। अब ये बच्चा पिछले 3 दिन से अच्छे से खाना नहीं खा पा रहा, इसे सेरेलेक दे रहे हैं, सेरेलेक नहीं खा पा रहा है जी।
और क्यों नहीं खा पा रहा? Because उसको जो ऊपरी फीड है, ऊपरी फीड मीन्स जो हमने इसे other than mother food start किया है, वो इसे डाइजेस्ट ही नहीं हो पा रहा अच्छे से। ऐसा नहीं है लूज मोशन लग रहे हैं कुछ भी, उसको इतनी हैवीनेस सी हो जा रही है, वो बड़ा लो फील कर रहा है, एनर्जी लेवल लो हो गए हैं, साइज थोड़ा सा ज़रा सा ग्रो किया है, लेकिन ऑफकोर्स एनर्जी लेवल उतने नहीं हो पा रहे। एनर्जी क्यों नहीं हो पा रही? क्योंकि जो मदर के दूध से एनर्जी आनी थी वो नहीं हो पा रही। जो लोग बोल देते हैं, अक्सर बोल देते हैं लोग, भैया हमारा बच्चा बिका हुआ है, आप देख लो आपको चाहिए तो। और सबसे बड़ी गलती हम लोगों की है जो हम वो बच्चा उठा लाते हैं पैसे देके कि हाँ भैया बिक ना जाए। अरे कुंभ का मेला नहीं है जो 12 साल बाद आएगा, ऐसा नहीं है कि महाकुंभ है 12 साल बाद आएगा। डॉग का बेबी है, अभी नहीं लेंगे, हफ्ते बाद ले लेंगे, 10 दिन बाद ले लेंगे, महीने बाद ले लेंगे, लेकिन उसके राइट्स, उसके बेसिक राइट्स तो मत छीनिए उससे। इस बच्चे को अगर इसकी मदर की केयर हो रही होती तो ये अभी इससे 1.25 गुना साइज होता है इस बच्चे का। इसकी बोन्स ये देखिए, सिंगल फिंगर जितना पंजा है इसका, मेरी जो सिंगल फिंगर है हाथ की, उतना सा इसका पाव है, जबकि इसका अभी कम से कम 2-2.5 फिंगर जितना पाव होना चाहिए था। वो तब होता जब इसको बैलेंस फूड मिलता, इसके इंटरनली किसी तरह की कोई डेफिशिएंसी नहीं होती। आप साइज देखिए उसका बच्चे का, कितना कॉम्पैक्ट है, कितना छोटा है, टाइनी सा है बच्चे की। मैं यहाँ क्वालिटी की बात नहीं कर रहा हूँ, ऑफकोर्स मैं वो नहीं बात कर रहा हूँ, मैं यहाँ बात कर रहा हूँ कि उस बच्चे की जो बेसिक रिक्वायरमेंट है उसको पूरा करना ब्रीडर का और जो ऑनर है उसका फर्ज है। जब हम लेके आते हैं, जब हम नया बेबी लेके आ रहे हैं अपने घर में, एक्साइटमेंट में लेके आते हैं, हम इसके साथ क्या खेलेंगे, टेंशन पड़ी हुई है। सुबह मुझे 5:15 बजे फोन आ गया पिछले कल, बड़े भैया वो खाना नहीं खा रहा कुछ भी। रीजन ऑफ कोर्स जो खाना हम इसे देने की कोशिश कर रहे हैं वो अभी इतनी इतनी छोटी एज में इसको देने की जरूरत नहीं थी ना। ओके, मदर फीड के साथ सेरेलैक या डॉग फूड स्टार्ट किया होता तो मदर फीड हेल्प करती उस डॉग फूड को या सेरेलैक को डाइजेस्ट करने में, लेकिन अभी मदर फीड नहीं है। हम कितनी चीजें देंगे, कितने फीड सप्लीमेंट्स देंगे, क्या कुछ करेंगे इसको ग्रूम करने के लिए। It is always better आप पेशेंस रखें। और जब हम कहीं जाते हैं बेबी लेने और अगला बंदा इतना छोटा सा बेबी दे रहा है, आपने अगर इसे 4 दिन पहले देखा होता, 5 दिन पहले जिस दिन ये लेके आए थे, तो एक बारी तो भगवान का नाम ही याद कर रहे थे कि ये इतना छोटा बच्चा है। रीजन सिर्फ इतना सा है, हम गलती कर लेते हैं लेके आने की। जिससे आपने बेबी खरीदना है, अगर वो छोटा बेबी देना चाह रहा है उसे बोलिए भैया आप 50% पेमेंट ले लीजिए, निशानी लगा दी हमने, हम हफ्ते बाद बच्चे को उठा लेंगे, 10 दिन बाद उठा लेंगे, लेकिन उसको एटलीस्ट उसकी मदर की केयर होने दीजिए। ये बार बार मैं बार बार यही चीज बोलता हूँ। मुझे बहुत सारे लोग लाइव सेशन में पूछते हैं, बड़ा अफसोस होता है, मुझे बड़ा दुख होता है जब आप लोग मुझे वीडियोस में नीचे कमेंट करके पूछते हो, सर 25 दिन का बच्चा मिल रहा है ले लें, 23 दिन का बच्चा मिल रहा है ले लें। भाई जी मैं क्या बता रहा हूँ आपसे, मैं क्या आपसे कोई 1 रुपया ले रहा हूँ बताने का? It's not about money, it's about knowledge. I am sharing my experience with you कि आप ऐसी गलती मत करिए बार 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 बार। फिर मेरा बार बार मना करने का क्या फायदा अगर हमने ये बात को समझना ही नहीं है।
मेरे बात को समझिए, मेरा मैसेज आप सब तक जाना बहुत ज़रूरी है। इस वीडियो को देखिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि जो गलती इस मेरे छोटे भाई ने करी या आप में से बहुत सारे लोग हैं जो ये गलती कर गए, दोबारा ऐसी गलती और लोग ना करें। उसको उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट से हम महरूम रखें, उस चीज़ का हमें हक नहीं है। हम इंसान हैं, हमें इंसानियत दिखानी चाहिए। एक बच्चे का हक है कि वो अपनी माँ का दूध पूरा पिए जितना उसके लिए भगवान ने दिया है। I hope ये मैसेज पसंद आया होगा, ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सो that और बच्चों की लाइफ जो है वो बेहतर हो सके। साईं दया करेंगे मुझ पे, आप पे, हमारे पेट्स पे। लव you all. जय हिंद।